कनाडा में जो स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, सिर्फ 16 से 17 लाख रुपए का खर्चा आएगा। और सेकेंडली, इस जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वहां पर आपकी पीआर की प्रोबेबिलिटी भी इजी है, तो वो कैसे, वो मैं आपको डिटेल अभी बताता हूं।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं kapilbhatia bells overseas से। bells overseas से आप कोई भी क्वेरी कर सकते हैं six two nine two zero six two nine two zero पे कॉल करने के बाद। तो जैसा कि स्टूडेंट्स अभी परेशान है कि उनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही है, जब से डबल जीआईसी हुई, तेरह लाख रुपए जीआईसी हो गई है, तो फीस वगैरह भी डाल के तो जो खर्चा है वो तकरीबन तेईस चौबीस लाख रुपए कम से कम पहुंच जाता है। तो स्टूडेंट्स को ऑप्शन चाहिए जहां पर आप पुराने खर्चे में ही जा सकते हैं, तो वो ऑप्शन है आपके पास क्यूबिक। क्यूबिक में जीआईसी कम लगती है, यहाँ पर आपको सिर्फ फिफ्टीन थाउजेंड के अराउंड ही जीआईसी पे करनी पड़ती है, जो कि तकरीबन अगर लगाऊँ तो नौ लाख के आसपास बनती है। और उसमें अगर आप फीस भी डालें तो हमारे पास कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो ट्वेल्व थाउजेंड से लेके फिफ्टीन थाउजेंड फीस में, अगर ट्वेल्व थाउजेंड की बात लगाऊं तो तकरीबन सात को लाख रुपए के करीब फीस बनती है। तो वो नौ लाख और सात लाख सोलह लाख के करीब खर्चा आता है। सोलह से सत्रह लाख रुपए का आपका टोटल खर्चा रहता है क्यूबिक में पढ़ने का। और ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि आप कनाडा में पढ़ने भी जा रहे हो, पुराने खर्चे पे पढ़ सकते हैं, क्योंकि बाकी पूरे कनाडा में अगर आप कहेंगे तो जीआईसी हर सारी जगह वही टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के अराउंड ही है, लेकिन सिर्फ क्यूबिक में ये, अ, जीआईसी कम है, तो उसका बेनिफिट आप ले सकते हैं। सेकेंडली, क्यूबिक ने ऑलरेडी जो प्रोविंशियल अटेस्टेशन लेटर वो सी ए क्यू को ही बनाया हुआ, तो सी ए क्यू आप पहले से ही उसमें आप अप्लाई करके तो वो भी आप सी ए क्यू भी ले सकते हैं, तो वहाँ पर ये भी कोई समस्या नहीं है। तीसरा है, यहाँ पर जो पीआर है वो अर्ली मिलती है। अर्ली पीआर कैसे? क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स हैं वो अगर आप वहाँ पर अपनी स्टडी कंप्लीट करते हैं, उसमें फ्रेंच सब्जेक्ट आपको साथ में पढ़ना पड़ता है एडिशनली। तो जब आप अपनी, अ, स्टडी कंप्लीट कर लेते हैं उसमें आप सी एस क्यू के अंडर एलिजिबल हो जाते हैं। सी एस क्यू क्या है जो स्टूडेंट्स को नहीं पता, तो ये है क्यूबिक सिलेक्शन सर्टिफिकेट। अगर आपको ये सी एस क्यू मिल जाता है तो उसके बाद आप इमीडिएटली पी आर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है जैसे ओंटारियो, ब्रिटिश कोलंबिया, बाकी इस प्रोविंसेस में कि आपको एक्सपीरियंस लेना पड़ता है। जब आपका जॉब का एक्सपीरियंस होता है वन ईयर का, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर स्ट्रेट वे अप्लाई कर सकते हैं, या अगर आप कहीं और भी जाते हैं तो वहाँ पर आपको जॉब स्पॉन्सर की ज़रूरत पड़ती है, जिससे भी आपने किसी, अ, स्पॉन्सर से आपको जॉब लेके फिर ही आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर क्यूबिक में आपको ना तो जॉब स्पॉन्सर्स की ज़रूरत है, ना ही आपको वर्क एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। अगर आपने फ्रेंच सब्जेक्ट पढ़ा है, आपने स्टडी कंप्लीट की है, तो आप डायरेक्ट इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं उनकी प्रोविंशियल नॉमिनेशन प्रोग्राम के अंडर, यानी कि आपको पीआर मिल जाती है क्यूबिक की, जो कि ऑटोमेटिकली टू इयर्स के बाद फेडरल पीआर भी मिल जाती है। और वैसे भी अब फ्रेंच के साथ जो कनाडा की फेडरल गवर्नमेंट है, वो भी एक प्रोग्राम लेके आने जा रही है, जिसमें आप फ्रेंच वालों को वो स्टेट में ही पीआर देंगे। उनके लिए बहुत अर्ली पीआर का उन्होंने सिस्टम बनाया हुआ उसमें, वो भी जल्दी ही इंट्रोड्यूस करने जा रही है। तो इसलिए फ्रेंच के साथ अगर आप पढ़ते हैं तो आपकी ना केवल सैलरी भी ज़्यादा लगती है, आपको एक्स्ट्रा सैलरी मिलती है जो इंग्लिश स्पीकिंग स्टूडेंट्स हैं उनके कंपेरेटिवली, और जॉब भी इजी मिलती है। और ये क्यूबिक में आज की डेट में ना तो कोई जॉब की प्रॉब्लम है, ना कोई अकोमोडेशन की प्रॉब्लम है, और सेकेंडली अर्ली पीआर है। फिर भी स्टूडेंट्स का रुझान इधर नहीं है, तो मैं यही स्टूडेंट्स को एडवाइस करूंगा कि आप क्यूबिक को प्रेफर करें आज की डेट में अगर आपने पढ़ने के लिए जाना है तो।
Bells Overseas, the sound of your future.